सतगुरु रूपी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. सबसे पहले सतगुरु माता जी का शुक्राना करते हैं। सतगुरु माता जी के आशीर्वाद से दासी ये विचार रखने जा रही है। आप जी ये विचार प्रवान करें, अगर कोई गलती हो जाए तो क्षमा करें। साध संगत जी, sampuran avtar vani में शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज हमें इस शब्द द्वारा समझाते हैं। ਸੰਤਾਂ ਤੇ ਕਈ ਜ਼ੁਲਮ ਕਮਾਏ ਮਜ਼ਹਬਾਂ ਦੇ ਸਯਾਦਾਂ ਨੇ, ਕੰਧਾਂ ਵਿੱਚ ਚੁਣਵਾਏ ਕਈ ਸ਼ਰਹ ਦਿਆਂ ਜੱਲਾਦਾਂ ਨੇ, ਕਈ ਚੜ੍ਹਾਏ ਸੂਲੀ ਉੱਤੇ ਲੋਹਾਂ ਤੇ ਬਿਠਲਾਏ ਕਈ, ਦੁਨੀਆ ਮਿਲ ਕੇ ਸੰਤ ਜਨਾਂ ਤੇ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਜ਼ੁਲਮ ਕਮਾਏ ਕਈ। ਅਵਤਾਰ ਭਗਤ ਪਰ ਮੰਨਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਆਪਣਾ ਕੁੱਲ ਜ਼ਮਾਨੇ ਨੂੰ, ਔਕੜ ਦੁੱਖ ਮੁਸੀਬਤ ਝੱਲੀ ਮਿੱਠਾ ਮੰਨ ਕੇ ਭਾਣੇ ਨੂੰ। इस शब्द द्वारा हमें शहंशाह जी समझा रहे हैं कि संतों के ऊपर कितने जुल्म कमाए गए, किस तरह दीवारों में उनको चिनवाया गया, किस तरह कहते हैं कि सूली के ऊपर ईसा मसीह जी को चढ़ाया गया, गरम गरम तवे के ऊपर हमारे पांचवी पातशाही श्री गुरु अर्जुन देव जी महाराज को बिठाया गया। किस तरह दुनिया ने मिलकर संत जनों के ऊपर एक नहीं कई जुल्म कमाए, लेकिन जो संत महात्मा हैं वो इस परम पिता परमात्मा के भाणे को मीठा करके मानते रहे। उन्होंने गिले शिकवे नहीं किए, बस वो इस भाणे को मानते रहे कि जिसमें भी तू रखे सच्चे पातशाह ठीक है। कभी भी उन्होंने किसी को कोई बुरा भला नहीं कहा, सबके भले की ही कामना की। उन संतों महापुरुषों ने यही समझाया कि जो ये संसार है, ये जो ये काम कर रहे हैं ऐसे, ये अज्ञानता के कारण कर रहे हैं। जो ज्ञानवान होते हैं वो हमेशा सबका भला ही मांगते चले जाते हैं। ऐसे ही दासी एक story भी आप जी के चरणों में रख रही है। कहते हैं महर्षि दयानंद एक तेजस्वी संत थे, चारों ओर उनकी बहुत अच्छी प्रसिद्धि थी, उनके वो चारों ओर से बहुत अच्छी तरह से फेमस थे कि वो बहुत ही अच्छे संत हैं। उनके अच्छे आचरण से उनका जीवन महक रहा था। उनके लिए जगन्नाथ नामक व्यक्ति भोजन बनाया करता था। वह महर्षि दयानंद जी का बड़ा ही विश्वासी संत था, व्यक्ति था, रसोईया था। स्वामी महर्षि दयानंद जी को अपने उस रसोइये पर बहुत ही विश्वास था।
एक बार ईर्ष्यालु व्यक्तियों ने जगन्नाथ से कहा, हम तुझे बहुत सारा धन देते हैं, तुम किसी तरह महर्षि दयानंद जी को भोजन में जहर दे दो, जिससे सदा के लिए हमारा संकट मिट जाए। जगन्नाथ ने पैसे के लालच में स्वामी जी को दही में जहर मिलाकर दे दिया। स्वामी महर्षि दयानंद जी ने दही खा लिया। दही खाने के बाद जहर ने अपना प्रभाव दिखाना शुरू कर दिया। महर्षि दयानंद जी ने सोचा कि इसने मुझे जहर दिया है, लगता है लालच के कारण ही इसने ऐसा नीच काम किया है। इसलिए स्वामी दयानंद जी ने, महर्षि दयानंद जी ने उसे जगन्नाथ को अपने पास बुलाया और बड़े ही प्यार से मीठी आवाज़ में कहा, जगन्नाथ, मैं जल्दी ही इस संसार से विदा हो जाऊंगा और तुम्हारा पाप प्रकट हो जाएगा। मेरे अनुयायी भगतगण तुझे कष्ट देंगे, इसलिए तू यहाँ से किसी और स्थान को चला जा। जीवन गुजारे के लिए यह दस हजार रुपये की थैली भी ले जा। अब जल्दी यहाँ से चला जा और हमेशा खुश रहना। इस तरह महर्षि दयानंद जी का जगन्नाथ प्यार देखकर उस बहुत ही दुखी हुआ और उसकी आंखों में लगातार आंसू बह रहे थे। जगन्नाथ कहने लगा, कहाँ मैं इतना नीच प्राणी जिसने धन के लालच में महर्षि दयानंद जी के प्राण ले लिए, और कहाँ स्वामी जी का जीवन जो मरते समय भी मेरी भलाई के लिए ही सोच रहे हैं। धन्य हैं स्वामी जी का जीवन और इनकी साधना। वह स्वामी दयानंद जी के, महर्षि दयानंद जी के चरणों में गिरकर फूट फूट कर रोने लगा। पश्चाताप की आग में जलकर वह पागलों की तरह रोते हुए कह रहा था कि मैंने यह पाप क्यों किया। अपने पाप को बार बार धिक्कार रहा था। पश्चाताप से उसका हृदय परिवर्तित हो गया था। संगत जी, कहने का भाव यही है कि जो संत महात्मा होते हैं ये कभी भी किसी का बुरा नहीं मांगते हैं, चाहे इनके साथ कोई कितना भी बुरा व्यवहार कर ले, फिर भी ये अच्छाई ही करते हैं। संत न छोड़े संत ही, चाहे कोटिक मिले असंत, चाहे करोड़ों अज्ञानी मिल जाएं, असंत मिल जाएं, फिर भी संत महात्मा अपना संतों वाला स्वभाव नहीं छोड़ते। उनका स्वभाव यही होता है कि दूसरों का भला ही करना है, वो हमेशा भला ही करते चले जाते हैं। संगत जी, आप सभी को पता ही है अगस्त का महीना शुरू हो गया है और पाँच अगस्त को हमारे युग निर्माता माता सविंदर जी महाराज इस निरंकार में लीन हो गए। तो इनके प्रेरणा दिवस के अवसर पर भी सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज हमारे वक्त के सतगुरु ने हमें समझाया कि एक ऐसी माँ की प्रेरणा हम अपने जीवन में उतारें जो ना सिर्फ हम तीन बच्चों की माँ थी, बल्कि ये तो पूरी साध संगत की माँ थी। ये एक पूर्ण गुरसिख थी जो स्वयं सतगुरु रूप थे। हमेशा इन्होंने हमें निरंकार से जोड़ा, हमेशा साध संगत से जोड़ा और यही कहा चाहे कोई भी स्थिति हो ये निरंकार ही संभालेगा। सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज ने बताया कि जब माता सविंदर जी अस्वस्थ थे तब भी जरा भी परेशान नहीं होते थे। यही कहते थे कि कर्ता से कभी भी कारण नहीं पूछा जाता, जो भी निरंकार कर रहा है हमारी भलाई के लिए ही कर रहा है। माता जी ने कहा कि इस माँ ने हमें इतना कुछ दिया है, साथ में जो सबसे बड़ी सीख दी है वो भाणे में रहने की सीख दी है कि हमने हमेशा इसके भाणे में रहना है, इसके भाणे को मीठा करके मानना है, चाहे जो भी हो जाए हमने कभी भी गिला शिकवा नहीं करना। युग निर्माता माता सविंदर जी महाराज का जीवन सभी को पता है, कितना वो इन आखिरी दिनों में कितने अस्वस्थ थे, फिर भी किस तरह भाग भाग कर सेवाएं करते रहे, सत्संग करते रहे। जब हमारे सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ब्रह्मलीन हो गए 2016 में, 13 मई 2016 को, तो 17 मई 2016 को जब प्रेरणा दिवस हुआ तो माता सविंदर जी जब गुरु गद्दी पर सतगुरु रूप में प्रकट हुए तो कितने अस्वस्थ थे। डॉक्टरों ने कहा था कि रेस्ट करना है, लेकिन माता सविंदर जी 2 साल 2 महीने हम पर ही समर्पित रहे। एक एक जो एक एक जो पल था वो हम सब सबको समर्पित किया, अपने स्वास्थ्य की परवाह न करते हुए। बेड रेस्ट डॉक्टरों ने बताया कि 3 महीने बेड रेस्ट करना है। माता सविंदर जी ने 3 महीने तो क्या एक दिन भी बेड रेस्ट नहीं लिया और आखिरी समय तक हमारे हमारे ऊपर ही समर्पित रहे और हमें ही अब संभालते रहे और यही समझाया कि हमने प्यार ही प्यार करना है, हर एक के साथ प्यार करना है, हर प्यार के साथ इस मिशन को आगे बढ़ाना है। तो सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज ने भी समझाया कि पिछले कुछ दिनों में जब जब भी नमस्कार की लाइनों में आप सबके चेहरे देखे तो कोई आंख नम भी देखी जो ममता को, प्यार को याद करते हुए नम थी, और कोई ऐसे ऐसे चेहरे भी देखे जिनकी आंखें तो भरी हुई थी पर चेहरे पर मुस्कुराहट के द्वारा दासी को आशीर्वाद दे रहे थे। इससे बिल्कुल वही बात जहन में आ रही थी कि जब जब ऐसा चेहरा नज़र में आ रहा था, निरंकार के ऊपर जो विश्वास करते हैं, जो भाणे में रहते हैं, जैसे संत जना दा वड्डा जेवर भाणे अंदर रहना है, तो उसी बात को सिद्ध किया आपने। उसी दृश्य को देखकर दासी को भी अंदर से इतनी मजबूती मिल रही है। संसारिक रूप में तो जिसके माँ बाप नहीं होते वो अनाथ होते हैं, पर सतगुरु ने स्वयं संगत रूप में माँ और निरंकार रूप में पिता जो हमारी ज़िंदगी में दिया है, तो हमें कोई भी कमी यह कोई भी कभी यह नहीं कह सकता कि हम अनाथ हैं। हम हर पल इस निरंकार को याद रखें, यह भी याद रखें कि निरंकार हमें हर पल देख रहा है। क्या हम वो ज़िंदगी सचमुच जी पा रहे हैं जो सतगुरु माता सविंदर जी महाराज ने चाही थी, जो उन्होंने संदेश दिए, जो बाबा जी ने चाहा था। हम सबका हम सबका एक बहुत बड़ा फ़र्ज बनता है कि जो भी बाबा जी के, माता जी के सपने हम ले हमको लेकर थे, हमने अपनी ज़िंदगी में उस पर खुद भी पूरा उतरना है। हम सबको एक एक महापुरुष को, एक एक निरंकारी को चलता फिरता प्रचार का रूप बनना है। आज संगत जी, जो भी हमें माता सुविंदर जी ने समझाया है, हमने उन बातों को सिर्फ बोलते ही नहीं रहना, उनको कर्म रूप में ढालना है। और आज हमारे वक्त के सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज भी दिन रात इस सत्य को ही समर्पित है, इस मिशन को ही समर्पित है, इस सारे संसार को ही समर्पित है और सारे संसार का भला करने के लिए ये ब्रह्म ज्ञान बांट रहे हैं और सबको जगा भी रहे हैं कि जाग जाओ, उठ जाओ, जाग जाओ और अपना जीवन सफल बना लो। आ जाओ दुनिया वालों, जीवन को सफल बना लो, मौका मिले ना बार बार। सतगुरु माता जी हमें समझा रहे हैं कि यह ज़िंदगी का जो समय है ये बीतता चला जा रहा है, ये अंतिम श्वास पता नहीं कब आ जाए, इसलिए हमने समय रहते इस परम पिता परमात्मा की तरफ जागना है और जाग कर हमने भक्ति करके अपना लोक सुखी परलोक सुहेला करना है। साध संगत जी, ये विचार करते हुए दासी से कई प्रकार की गलतियां हुई होंगी, उन गलतियों के लिए आप जी दासी को क्षमा करें और आगे के लिए शुद्ध विचार करने की क्षमता बख्शें। और दासी सबके भले की कामना के लिए, सबके सुखों के लिए सतगुरु निरंकार से अरदास करती है। सभी ने मिलकर इस अरदास में शामिल होना है।
तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरुबचन अवतार की जय। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.